Hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology simple way. Okay, so यहाँ पर हम बायोलॉजी को पढ़ते हैं सिंपल वे के अंदर। So Maharashtra state board new syllabus हम देख रहे हैं बायोलॉजी का। सो, हमारा मिशन है कि आपको 90 अबोव मार्क्स जो है वो मिलने चाहिए बायोलॉजी के अंदर। ओके, सो हमारा चैप्टर नंबर 13 चालू है जिसका नाम है organism and population. Okay, so organism and population chapter number 13। So ये जो है वो एनवायरनमेंट के चैप्टर है, इजी चैप्टर है। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं chapter number 13 organism and population. So अगर आपको नोट्स चाहिए तो 1 से लेकर 5 चैप्टर के जो नोट्स है, मीन्स 5 चैप्टर के कंप्लीट एक ही पीडीएफ के अंदर हमने बनाए हैं, जो आपको जो है आसानी होगी उसको बार बार आपको अलग अलग पीडीएफ जो है वो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, आपको अगर चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर Instagram की लिंक है, वहाँ पर फॉलो कीजिए। 1 टू 5 चैप्टर के, okay, only 1 to 5 chapter के आपको नोट्स मिलेंगे, बहुत ही अच्छे वो नोट्स है। इस चैप्टर के भी मिलेंगे लेकिन उसको थोड़ा टाइम लगेगा। Okay, so organism and environment जो है अराउंड में हमारे, उसको हम पढ़ते हैं। सो फर्स्ट है Ecology. सो Ecology किसे बोलेंगे हम? So ecology, logy means study, eco means environment and organism. Okay, so at the organism is basically the study of animal और plants. Physic physiology means study of animal and plants called as ecology. Eco means environment, environment के अंदर जो फैक्टर्स आते हैं जैसे कि एनिमल्स हो गया, प्लांट्स हो गया, उसकी अगर हम स्टडी करेंगे तो उसको हम बोलेंगे Ecology. सो फिजियोलॉजी मीन्स उसकी फिजिकल स्ट्रक्चर, फिजियोलॉजी मीन्स उसका बॉडी की, बॉडी की अगर हम स्टडी करते हैं तो फिजिकली उसकी बॉडी कैसे है उसकी अगर हम स्टडी करते हैं उसे हम बोलेंगे physiology. Okay, so which help us understand how organism are adapted. So adapt means क्या होना, किसी भी सिचुएशन को उसके सिचुएशन के साथ जब organism उस सिचुएशन के साथ खुद को क्या करता है, एडजस्ट करता है, उसको हम बोलेंगे एडाप्टेड। ओके, सो एडाप्टेशन हम बोलते हैं उसको। सो, हमें क्या करता है, मीन्स हमें मालूम होता है कि जो organism है, मीन्स जो organism है जो एनवायरनमेंट के अंदर कैसे अडॉप्ट होते हैं, कैसे उस सिचुएशन में जो है वो घुल मिल जाते हैं, कैसे उस सिचुएशन को वो फेवरेबल सिचुएशन बनाते हैं, बिकॉज वो अपने बॉडी के अंदर सर्टेन चेंजेस लाते हैं और उसी चेंजेस को हम, उस चेंजेस के प्रोसेस को हम बोलेंगे adaptation. Okay, adapted. So how means physiology helps us understand how organism are adapted. So organism कैसे अडॉप्ट होते हैं, वो ये फिजियोलॉजी जो है हमें हेल्प्स करते हैं उसको अंडरस्टैंड करने में to their environment. So environment के साथ वो कैसे अडॉप्ट होते हैं, not only for their survival. So survival means जिंदा रहने के लिए तो अडॉप्ट करते ही करते हैं, but also propagation. Propagation means multiplication. So एक तो जिंदा भी रहते हैं, उसके बाद उसकी मल्टीप्लिकेशन मीन्स उसकी जनरेशन भी नेक्स्ट जो है वो जनरेशन प्रोड्यूस होती है because of adaptation. Okay, so खुद एनवायरनमेंट क्या करता है, खुद organism क्या करता है, खुद को उस सिचुएशन के साथ अडॉप्ट कर लेता है। सो उसे हम बोलेंगे adaptation. So ecology simply the basically study of organism means the animal and the plants called as physiology and sorry called as ecology. Ecology and physiology is external means एनी organism की अगर हम एक्सटर्नली बात करें, उसकी फिजिकल स्ट्रक्चर की बात करें और उसकी अगर हम पढ़े, पढ़ाई करें तो उसे हम बोलेंगे फिजियोलॉजी। ओके, सो ये हो गया organism and environment around. So यहाँ पर हमको दिया है फिगर में distribution of major biomes, biomes means organism with respect to annual temperature. Annual means year के अंदर का Temperature, annual Temperature. Okay, उसे हम बोलेंगे annual Temperature and the precipitation. Okay, so यहाँ पर जो प्रेसिपिटेशन है उसको अंडरस्टैंड करो। Precipitation means rainfall. So distribution of organism with respect to temperature and with respect to rainfall. So okay, यहाँ पर आप देख सकते हो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ organism है। यहाँ पर डेजर्ट में जो है Temperature वो हायर है, यहाँ पर 25 डिग्री सेल्सियस Temperature है एंड उसमें जो है मीन्स यहाँ पर रेनफॉल इज, यहाँ पर क्या है कम है, रेनफॉल इज लेजर है, यहाँ पर रेनफॉल मीन्स 50 है और यहाँ पर Temperature ज़्यादा रहता है। सो इस तरह से ग्रासलैंड में क्या है Temperature ज़्यादा है और water कम है। ओके, सो water कहाँ पर ज़्यादा है, यहाँ पर फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के अंदर, यहाँ पर Temperature भी ज़्यादा है water भी ज़्यादा है। सो कोनिफेरस फॉरेस्ट में क्या है Temperature जो है वो मीडियम है, उसके बाद यहाँ पर water भी, रेनफॉल भी उसमें मीडियम है। सो इस तरह से आप यहाँ पर उसके मीन्स चार्ट को देख सकते हैं। यहाँ पर मीन्स ये क्या है ग्राफ है। सो ग्राफ हमें क्या बताता है, distribution of major biomass means organism कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं with respect to Temperature and the rainfall. So rainfall and Temperature को कंसिडर करके organism जो है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं एनवायरनमेंट के अंदर, वो हमें इस ग्राफ के फिगर से अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। ओके, सो ये हो गया distribution of major biomes with respect to annual Temperature and precipitation. Then उसके बाद इंपॉर्टेंट जो डेफिनेशन वो है ethology. So ethology means what, the term was coined by Hillén. Okay, so Hillén ने इसकी टर्म कॉइन की इन 1854 के अंदर, but was polarised by, okay so sorry popularised by, okay so popular किसने की, by W M Wheeler. So okay 1902 के अंदर। सो डब्ल्यू एम व्हीलर ने क्या किया, उसको पॉपुलराइज किया। टर्म कॉइन की हिलेन ने, लेकिन उसको पॉपुलराइज किया डब्ल्यू एम व्हीलर ने। द टर्म डिनोट्स, सो टर्म क्या है, Ethology किसे बोलेंगे, the term denotes speak for और the study of the behaviour of animals in relation to their environment. So environment के साथ वो कैसे बिहेवियर करते हैं उसकी स्टडी करना, उसे हम बोलेंगे Ethology. सो Ethology बहुत सिंपल है। Ethology मीन्स सिंपली हम बोलेंगे it means the term denotes the study of study of behaviours of animal. So animal environment के साथ कैसे बिहेव करते हैं उसकी स्टडी करेंगे तो उसे हम बोलेंगे Ethology. ओके, उसके बाद होता है Ecology. सो Ethology हमने देख लिया, उसके बाद है Ecology. तो term was introduce by E Haeckel in eighteen eighteen sixty five. Okay, यहाँ पर सिक्स है, 1865, for the relationship of animals and the plants with their surrounding. So यहाँ पर क्या है, रिलेशनशिप है with animals and plants. So plants and animal के साथ कैसा इंटरेक्शन होता है उसे हम रिलेशनशिप बोलते हैं। इंटरेक्शन, उसके बीच में कौन कौन से एक्शंस होते हैं और वहाँ पर सराउंड भी होता है। Okay, surrounding with respect to their surrounding. Okay, so यहाँ पर interaction between animals and the plants with respect to their surrounding is called as ecology. Okay, so ecology यहाँ पर आप ध्यान में रखो। और फर्स्ट है Ethology. ओके, ये हो गया Ethology एंड Ecology. उसके बाद है Environmental Biology. Environmental Biology को हम क्या बोलेंगे? मॉडर्न Ecology भी बोलेंगे। सो Environmental Biology क्या बताती है? सो Environmental Biology बताती है, मीन्स इसकी टर्म जो है was introduced in twenty century. So twenty sorry twenty century के अंदर जो है इसकी टर्म जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया किसे? Environmental Biology को, जिसे मॉडर्न Ecology भी बोलते हैं। So G L Clark in 1904 and Odum in 1969 given the emphasis of on the functional and the physiological interaction और internships between the organism and their surrounding. So organism and surrounding के साथ कौन कौन सा इंटरेक्शन होता है उन पर इसने क्या दिया? Emphasis on the function and the physiological interaction between the organism and their surroundings. So emphasis किसे बोलेंगे? एम्फेसिस मीन्स फोकस करना, मीन्स उस चीज को उसने फोकस किया। किसने? क्लार्क एंड ओडम ने क्या किया? एम्फेसिस किया on the functional and physical interaction, means focus किया, जोर दिया। ओके, सो एम्फेसिस उसे बोलेंगे। सो कुछ जो वर्ड है उसे हम, उसके जो है मीनिंग्स हमको पता होने चाहिए, और मैंने उसके मीनिंग जो बता भी नहीं दिए तो आप उसको गूगल पे वापस सर्च करेंगे तो आपको जो है वो डेफिनेटली वो ज़्यादा देर तक याद रहेगा, because आप उसको एक्टिविटी के थ्रू लर्न करेंगे। सो एम्फेसिस मीन्स यहाँ पर क्या है, उसको फोकस करना, मीन्स उन्होंने किसको फोकस किया? Functional and physiological interaction, internships between the organism and their surrounding. Okay, उसे हम बोलेंगे Environmental Biology. उन्होंने इंट्रोड्यूस की ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर। ओके, then biosphere, then होता है फोर्थ जो डेफिनेशन है और द वर्ड है वो इंपॉर्टेंट है, वो है biosphere. All ecosystem on the earth constitute biosphere. So ecosystem से क्या बनता है? Biosphere बनता है। Okay, so ecosystem on earth constituent biosphere. So biosphere हम इसे बोलेंगे। Bio means organism and sphere means our ecosystem. Okay, so इसे हम बोलेंगे biosphere. देन सेकंड है Habitat and niche. Habitat, so habitat and niche किसे बोलेंगे? सो आज जो है इसका डिफरेंस आपको क्लियर हो जाएगा कि Habitat किसे बोलेंगे, उसके बाद नीचे किसे बोलेंगे। सो बहुत ही सिंपल एंड यहाँ पर आपको टोटल यहाँ पर उसका जो है नॉलेज दिया जाएगा। ओके, सो Habitat किसे बोलेंगे? So habitat is a place set of environmental condition around the organism. Habitat means जो organism है वो कहाँ पर रहता है, मीन्स जहाँ पर वो रहता है उस प्लेस को हम बोलेंगे Habitat. तो जैसे कि water हो सकता है, लैंड हो सकता है, रॉक के ऊपर हो सकता है, तो ये क्या है उसका Habitat है, मीन्स वो कहाँ पर रह रहा है। Okay, then to which it must adopt to survive. So यहाँ पर जो प्रॉस्पर होगा। सो प्रॉस्पर मीन्स यहाँ पर इवोल्यूशन, मीन्स उसे हम समृद्ध भी बोल सकते हैं, मीन्स यहाँ पर उसका इवोल्यूशन होगा, उसकी जो जनरेशन वो आगे बढ़ेंगी। सो मीन्स वो Habitat वो किसके लिए यूज़ करते हैं? For survive and the prosper. Prosper means उसका इवोल्यूशन होना चाहिए, उसकी जनरेशन आगे बढ़नी चाहिए, और सर्वाइव मीन्स वो यहाँ पर जिंदा रहना चाहिए। सो ये दो चीज़ों के लिए जो है वो Habitat यूज़ किया जाता है organism के द्वारा। ओके, then और में हम इसकी डेफिनेशन करेंगे प्लेस और the area where the particular species lives. So जो जैसा एरिया जहाँ पर जो पर्टिकुलर स्पेसीज वो यहाँ, यहाँ पर रहती है उस एरिया को हम बोलेंगे habitat, is called as habitat. So बहुत ही सिंपल है habitat. Then next is factor like sunlight, average rainfall. So rainfall, then sunlight, annual temperature means year के अंदर का temperature. Okay, so constant year के अंदर का, एनुअल मीन्स ईयर के अंदर का टेम्परेचर। उसके बाद types of soil present and the other abiotic means topographic factors affect the presence of organism. So organism उस एरिया में रहने चाहिए कि नहीं रहने चाहिए, कौन डिसाइड करता है? फैक्टर डिसाइड करते हैं। कौन कौन से फैक्टर? सनलाइट, उसके बाद रेनफॉल, एनुअल Temperature, वहाँ पर सनलाइट कितनी है, रेन, रेन कितना गिरता है वहाँ पर, सफिशिएंट water है कि नहीं उसको टेक करने के लिए, उसके बाद एनुअल Temperature कितना है, टाइप्स ऑफ सॉइल कैसी है, सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट कैसे है। Okay, so present and the abiotic, okay, abiotic factor कैसे है, effect of the presence of organism. So ये इफेक्ट करता है organism के प्रेजेंस पे, मीन्स organism वहाँ पर रहते हैं या नहीं रहने, मीन्स वहाँ पर नहीं रहेंगे, because यहाँ पर फैक्टर जो है वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। Okay, then pond, river and ocean etc are the examples of the habitat as among the organism are found in the some place और Habitat. So pond है, उसके बाद रिवर है, उसके बाद ओशन है। सो ये क्या है? Habitat है, because यहाँ पर जो है organism रहते हैं, जैसे कि फिश है, कॉमन फिश है। ओके, सो यहाँ पर जो है फिश रहती है, मीन्स फिश का ये क्या है? Habitat है। Okay, then habitat can be arboreal. So arboreal means जो organism ट्री के ऊपर रहते हैं, सो ऐसे Habitat को हम बोलेंगे अर्बोरियल। Then होता है टेरेस्ट्रियल। टेरेस्ट्रियल मीन्स लैंड के ऊपर रहने वाले organism, उसको हम बोलेंगे टेरेस्ट्रियल Habitat. उसके बाद aerial, air, aerial means air के अंदर जो रहते हैं उसे हम बोलेंगे aerial habitat. And aquatic, aquatic means water के अंदर रहने वाले, उसे हम बोलेंगे एक्वेटिक Habitat. सो Habitat की क्या है टाइप्स है। Habitat कैन बी हो सकता है एरो मीन्स आर्बोरियल हो सकता है, ट्री पर रह, रह सकते हैं, उसके बाद टेरेस्ट्रियल मीन्स लैंड पर रह सकते हैं, उसके बाद एरियल एयर में रह सकते हैं जैसे कि बर्ड्स है, उसके बाद एक्वेटिक है मीन्स जहाँ पर वो water के अंदर रह सकते हैं। सो ये जो है वो Habitat है, डिफरेंट Habitat है। Okay, then sometimes also refer to as a micro habitat. Okay, micro habitat हम उसको रेफर करते हैं। So is an important concept of remember when the working with the sedimentary और वीकली मोटाइल organism. सो जो organism का सेडिमेंट के ऊपर रहते हैं, मीन्स वो जो रॉक के ऊपर रहते हैं वो वीकली मोटाइल होते हैं। सो मोटाइल हमें पता है, जो मूवमेंट करते हैं, और वीकली मीन्स जो कम मूवमेंट करते हैं, बहुत ही कम जो है वो मूवमेंट करते हैं। सो धीरे धीरे चलते हैं, तो धीरे धीरे उसकी मूवमेंट होती है। सो ऐसे organism जो है वो कहाँ पर रहते हैं, माइक्रो Habitat को, उसे हम बोलेंगे micro habitat. So micro organism कहाँ पर रहेंगे, माइक्रो Habitat के अंदर, because वो कैसे वीकली मोटाइल organism है। सो सेडिमेंटरी रॉक के मीन्स रॉक के अंदर वो रहेंगे, ओके, सेडिमेंटरी में उसके। सो ये है माइक्रो Habitat. सो यहाँ पर Habitat जो है वो क्लियर हो गया, लेकिन जो दूसरी बात आती है वो होता है नीचे। सो नीचे यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूंगा। ओके, सो नीचे जो है वो टर्म नीचे is used to denote a functional role plays by an organism. So नीचे क्या है, functional role plays by an organism. So organism का रोल क्या है इकोसिस्टम के अंदर, वो कौन सा फंक्शन करता है उसे हम बोलेंगे नीचे। Okay, so in its environment G Grinnell 1970 के अंदर उसने नीचे इंक्लूड बताया कि नीचे इंक्लूड वेरियस, वेरियस एस्पेक्ट्स। सो यहाँ पर वेरियस एस्पेक्ट्स है, वेरियस साइड्स है वहां पर of the life of organism like diet, उसके बाद shelter ETC. So diet, shelter ETC ये क्या है, उसका फंक्शनल रोल है plays by an organism. So the niche is use to denote the functional role plays by an organism. So functional role है, डाइट जो है वो डाइट लेता है, उसकी मीन्स जहाँ पर वो फूड टेकअप करता है एनवायरनमेंट से, कैसे टेकअप करता है वो है फंक्शनल रोल उसका। शेल्टर है मीन्स वो रहने के लिए कैसा शेल्टर बनाता है वो भी उसका फंक्शनल रोल है। और जो नीचे है वही वो डिनोट करता है कि functional role plays by the organism in its environment, means environment के अंदर फंक्शनल रोल organism कैसे प्रोड्यूस करता है, कैसे वो प्लेस करता है, ओके, उसे हम बोलेंगे नीचे। Then niche is describe as the position of the species in the environment. ये भी हम बोल सकते हैं कि नीचे जो है यहाँ पर पोजीशन है स्पेसीज की, पोजीशन ऑफ स्पेसीज मीन स्पेसीज कहाँ पर रहती है एनवायरनमेंट, वो, वो भी एक नीचे है। Like what they do for their survival, means वो सर्वाइवल के लिए क्या करते हैं। Then how they fulfil their needs of shelter. So shelter की जो नीड है उसे वो फुलफिल कैसे कर सकते हैं, ओके, मीन्स वो कैसे करते हैं फुलफिल, मीन्स उसको जो वहाँ पर रह सकते हैं ऐसा नीड, मीन्स ऐसा शेल्टर वो बनाते हैं। उसके बाद फूड एंड ईटीसी। सो ये जो है वो नीचे के अंदर आते हैं, क्योंकि वो कैसा खाना जो है उसको कहाँ से मिलता है, कैसे वो उसको टेक करते हैं, उसके बाद वो जिंदा कैसे रहते हैं, उसके बाद वो अपने जो शेल्टर है वो खुद के खुद बनाते हैं, मीन्स वो कैसे उसकी जो नीड है वो कैसे कंप्लीट होती है। सो उसको हम बोलेंगे नीचे। तो niche deals with the flow of energy from one organism to another, hence it is important to understand. So niche deals with the, किससे डील्स करता है, flow of energy from organism to organism. So flow of energy हमें पहले जो हमारा 14 चैप्टर है उसमें हमें, हमने देखा कि जो प्रोड्यूसर है फर्स्ट में होता है प्रोड्यूसर, देन होता है primary consumer, then secondary consumer, then tertiary consumer. So इस तरह से क्या होता है, एनर्जी फ्लो होती है एंड ये जो नीचे है वो ये उससे डील्स करता है। Okay, then it is, means it is important to understand. So इसलिए हमें इसको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, लेकिन बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है। Okay, so what an organism eats, organism क्या खाते हैं, how it interacts with other organisms, दूसरे organism के साथ वो कैसे इंटरेक्शन करते हैं, एक दूसरे के साथ वो कैसे वो कॉन्टैक्ट करते हैं, उसके बाद वो कैसे एक दूसरे में इंटरेक्शन करते हैं, वो आ गए नीचे के अंदर। Then niche is specific to each species. So niche क्या है, स्पेसिफिक है स्पेसिफिक स्पेसीज के लिए। सो नीचे क्या है, मीन्स वहाँ पर वो कैसे रहते हैं। सो, जो बर्ड्स है वो क्या करेंगे, वो घोंसला बनाएंगे। सो मीन्स बर्ड्स की जो स्पेसीज है वो घोंसला ही बनाएंगी। मीन्स एवरी organism का जो शेल्टर है वो कैसा होता है, स्पेसिफिक होता है। सो इसलिए दो स्पेसीज के organism उसको शेयर नहीं कर सकते बिकॉज वो स्पेसिफिक है। Okay, then if the species create its own unique niche, then in an ecosystem अगर स्पेसीज खुद का अगर ओन नीचे क्रिएट करते हैं then it would be helpful in reducing the competition. So वो कंपटीशन को रिड्यूस करने में हेल्प करेगा for the resources among the species. So among the species के लिए यहाँ पर कंपटीशन किसमें होगा, फूड में होगा। ओके, सो फूड में उसके प्रे में होगा, प्रे मीन्स जिसको, जिसके ऊपर वो फूड जो फीड करते हैं। सो वहाँ पर जो है अगर उन्होंने यूनिक नीचे बनाया तो उसको जो है यहाँ पर हेल्प मिलेंगी रिड्यूसिंग कंपटीशन। सो कंपटीशन को रिड्यूस करने में। सो ये है नीचे के बारे में। So there are three types of niche. So niche के जो थ्री टाइप्स है यहाँ पर, फर्स्ट है स्पैटियल और हैबिटेट नीचे, उसके बाद है ट्रॉपिक नीचे, उसके बाद है मल्टी डायमेंशनल हाइपर वॉल्यूम नीचे। सो हैबिटेट नीचे में क्या होता है, it deals with the physical space occupied by an organism. So physical space means वो रहता है, सो उसकी बॉडी जो है कितना स्पेस लेते हैं उसे हम बोलेंगे स्पैटियल नीचे और हैबिटेट नीचे। ओके, उसके बाद होता है यहाँ पर ट्रॉपिक नीचे। सो फर्स्ट हमने देखा यहाँ पर हैबिटेट नीचे means physical space occupied by the organism. उसके बाद होता है ट्रॉपिक नीचे, इसमें क्या होता है, it is on the basic of trophic level. So basic of trophic level पे डिपेंड है of an organism in a food chain. So यहाँ पर फूड चेन में उसकी पोजीशन क्या है, ओके, सो उस पर वो डिपेंड होगा, जिसे हम बोलेंगे ट्रॉपिक नीचे। देन होता है मल्टी डायमेंशनल और हाइपर वॉल्यूम नीचे। ये इसमें क्या होता है, it considers number of environment factors. So environmental factor को इसमें कंसीडर किया जाता है, जैसे कि अबायोटिक एंड बायोटिक में, जिसमें लिविंग एंड नॉन लिविंग ऐसे फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है। And the resulting space with, uh, will be, okay, so यहाँ पर जो है विल है, ये यहाँ पर टी जो है नहीं रहेगा, means, uh, the resulting space will be hyper volume. So यहाँ पर रिजल्ट में जो स्पेस होगा वो कैसे होगा, हाइपर वॉल्यूम मीन्स ज़्यादा होगा। ओके, सो इस तरह से उसे हम बोलेंगे मल्टी डायमेंशनल, uh, नीचे। ओके, सो फर्स्ट है हैबिटेट नीचे, देन हो गया ट्रॉपिक नीचे, एंड देन हो गया मल्टी डायमेंशनल और हाइपर वॉल्यूम नीचे। So not something that can be perceive by the humans mind, this space is called as hyper volume niche. So ये कैसा है, not something that can be perceive by human mind.
सो यहाँ पर जो वर्ड इंपॉर्टेंट है वो है perceive. Okay, so perceive means समझना और देखना। So not something that can be perceive means समझना, ओके, देखना by the animal human mind. So human mind इसको समझ नहीं सकता, देख नहीं सकता। सो ऐसा space, this space is called as hyper volume niche. So उस, उस स्पेस को हम बोलेंगे हाइपर वॉल्यूम नीचे। सो यहाँ पर हम उसके डिफरेंस दिखेगा, हमें देखते हैं उसको हैबिटेंट एंड नीचे के अंदर डिफरेंस क्या होता है। So habitat is an area where the species live, interact with the other factors, prosper. Okay, so first में हैबिटेंट्स आपको सिंपल में समझ में समझ के लेना है कि जिस स्पेस में मीन्स जिस एरिया में organism लिव करता है उसे हम बोलते हैं हैबिटेंट, और नीचे किसको बोलते हैं, सो वहाँ पर वो कैसे रहते हैं उसे हम बोलते हैं नीचे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो niche is the concept of how organism is live. So यहाँ पर how organism is live means कैसे रहते हैं, organism कैसे रहते हैं वो हो गया नीचे, organism कहाँ रहते हैं वो हो गया हैबिटेट। ओके, और survive in the environment. So environmental condition के साथ वो कैसे सर्वाइव करते हैं उसे हम नीचे बोलेंगे, लेकिन वो कहाँ पर रहते हैं उसे हम बोलेंगे habitat. So habitat consist of the numerous niche. So habitat जो है वो न्यूमरस नीचे से कंसिस्ट होता, होता है। जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर रेन कितना है, उसके बाद यहाँ पर Temperature कितना है, ओके, सो यहाँ पर फूड कितना अवेलेबल है, सो ये हो गया नीचे। एंड हैबिटेट जो है मीन्स उसको फूड देखा जाएगा वहाँ पर कितना है, water देखा जाएगा, अदर जो है वहाँ पर देखा जाएगा। सो उससे ही क्या होगा, हैबिटेट को वो कंसिडर किया जाएगा, मीन्स सिलेक्ट किया जाएगा। सो organism जो सिलेक्ट करेंगे means habitat consist of numerous niches. Niches do not contain such components, लेकिन नीचेस के अंदर वैसे कंपोनेंट्स नहीं होते। Then effect of temperature, rainfall and the other abiotic factors जो होते हैं वो होते हैं हैबिटेट के नीचे। मीन्स हैबिटेट के ऊपर वो अफेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर Temperature कितना है, रेनफॉल कितना है। अगर Temperature बहुत ज़्यादा है और रेन बहुत कम है, उसके बाद अबायोटिक फैक्टर जो है वो बहुत कम है, तो वहाँ पर organism नहीं लिव करेगा, सो उस चेंज को चेंज कर देगा। मीन्स जो हैबिटेट है, मीन्स जो effect of temperature and rainfall जो है वो हैबिटेट के ऊपर क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। Okay, then flow of the energy from one organism to another through the ecosystem, उस वो नीचे के अंदर आएगा। सो हमने फर्स्ट जो फर्स्ट है उसको देखता, देखा था नीचे के अंदर, लेकिन यहाँ पर जो है उसको थोड़ा शॉर्ट करके यहाँ पर बता दिया है। Then habitat support the numerous species at a time. So habitat क्या करता है, एक ही टाइम के अंदर बहुत सारे स्पेसीज को क्या करता है, सपोर्ट दे सकता है। Niche support single species at a time. So niche जो है सिंगल स्पेसीज को सपोर्ट करता है, लेकिन जैसे कि बर्ड ने अपना जो घोंसला बना दिया, सो अदर organism उस घोंसले में नहीं रह सकता बिकॉज वो स्पेसिफिक है। नीचे जो है वो स्पेसिफिक होती है organism की। Okay, then habitat is a physical place. Habitat क्या है, फिजिकल प्लेस मीन्स उसकी बॉडी जो जहाँ पर रहती है, मीन्स फिजिकली वो जहाँ पर रहता है उसे हम बोलेंगे हैबिटेट। एंड niche is the activity perform by the organism. यहाँ पर वो काम कैसे कर रहा है, वो एक्टिविटी क्या कर रहा है वो, उसे हम बोलेंगे niche. Habitat is a not specific. So यहाँ पर जो है स्पेसिफिक नहीं होगा, स्पेसीज स्पेसिफिक मीन्स प्रत्येक मीन्स एवरी स्पेसीज के लिए वो स्पेसिफिक नहीं होगा, लेकिन niche is specific, specific means species specific, जो स्पेसीज है उसके लिए स्पेसिफिक होगा। अगर स्पेसीज वन है और सेकंड है टू है, तो इनके जो नीचे है वो डिफरेंट रहेंगे, लेकिन यहाँ पर जो है यहाँ पर नॉट स्पेसिफिक मीन्स ये स्पेसिफिक नहीं रहेंगे। ओके, सो ये हो गया हैबिटेंट एंड नीचे के बारे में कंपेरेटिवली। देन उसके बाद जो इंपॉर्टेंट मीन्स टॉपिक है वो है major abiotic factor. Abiotic means ऐसे जो फैक्टर जिसमें जो है जान नहीं रहती, ओके, अबायोटिक फैक्टर बोलेंगे, इसे हम नॉन लिविंग भी बोलते हैं। So an abiotic factor is any non living factor. So हमने पहले बता दिया कि नॉन लिविंग फैक्टर्स है दैट यूज और प्रेजेंट इन इकोसिस्टम, जो इकोसिस्टम यूज करते हैं और इकोसिस्टम के अंदर होते हैं। जैसे कि स्टोन हो गया, स्टोन कैसा है, नॉन बायोटिक है, इसमें जान है कि स्टोन के अंदर नहीं है, इसलिए हम इसको अबायोटिक भी बोलते हैं, नॉन लिविंग भी बोलते हैं। So common abiotic factors include sunlight, उसके बाद ऑक्सीजन, देन नाइट्रोजन, क्लाइमेट, उसके बाद टेम्परेचर, पीएच लेवल्स। यहाँ पर जो है ये कैसे है, अबायोटिक फैक्टर है, मीन्स इसमें जान नहीं है। Okay, then and water maintaining stable abiotic, abiotic condition. So water क्या करता है, मेंटेन करता है स्टेबल अबायोटिक कंडीशन। ओके, उसके बाद it, it extremely important for the sustaining life. Sustaining mean stable, life को स्टेबल करने के लिए, स्टेबल करने के लिए जो अबायोटिक फैक्टर वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सनलाइट हो गया, सनलाइट जो है वो प्लांट्स को चाहिए बिकॉज उसका फूड वहाँ से प्रिपेयर होता है। उसके बाद टेम्परेचर। सो फर्स्ट जो है abiotic factor, major abiotic factor देख रहे हैं। सो फर्स्ट टेम्परेचर, टेम्परेचर कैसा है, अबायोटिक है, जिसमें जान नहीं है, ऐसे नॉन लिविंग है। So it it is most ecological relevant environmental factor. So ecological relevant, so ecology के लिए ये इंपॉर्टेंट जो है फैक्टर है अबायोटिक फैक्टर के अंदर वो है temperature. So average temperature on the land varies means यहाँ पर क्या होता है उसको वो डिफरेंट होती है, वेरीज मीन्स चेंज होती है। Okay, so average temperature on land changes from sub zero level in the polar areas and the high altitude. So जहाँ पर हाई एल्टीट्यूड है मीन्स जहाँ पर ऊंची जगह है उस जगह पर जो है वो चेंज होगा upwards up to 50 degree Celsius in the tropical अब desert in summer. So desert के अंदर मीन्स जहाँ पर जो है यहाँ पर रेत रहती है ऐसी जगह जहाँ जिसमें टेम्परेचर कितना होता है 50 डिग्री सेल्सियस होता है। कब, समर के अंदर। जो यहाँ पर जो एटीट्यूड पे ऊंची जगह पे है वहाँ पर टेम्परेचर जो है वो कम रहता है। ओके, देन जो, जो नीचे है मीन्स लैंड के ऊपर है ऐसे, वहाँ पर जो है टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। Then there is some unique habitat such as hot spring. So habitat है यूनिक हैबिटेट मीन्स जहाँ पर जो है organism रहता है यूनिक हैबिटेट उसे हम बोलेंगे। हॉट स्प्रिंग बोलेंगे उसमें, जिसमें क्या होता है 80 डिग्री टू 100 डिग्री सेल्सियस जो है टेम्परेचर रहता है, उसे हम हॉट स्प्रिंग नाम से जाना जाता है, उसको हम देखते बोलते हैं। Then deep sea hydrothermal, hydro means water and thermal means heat. So water के अंदर हीट प्रोड्यूस होती है, जैसे कि डीप सी, डीप मीन्स जो यहाँ पर डीप में होगा सी के अंदर, ओके, उसे हम बोलेंगे deep sea. And vent where average temperature usually 400 degree Celsius. So deep sea के अंदर, लेकिन हमें पता है कि वाटर जो है 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होता है, लेकिन जो डीप सी है वहाँ पर Temperature कितना रहता है 400 डिग्री सेल्सियस। सो ये हो गया major abiotic factors that is sunlight और temperature. Okay, so temperature is our major abiotic factor.
उसके बाद हमारा सेकंड अबायोटिक फैक्टर है water. सो फर्स्ट है Temperature, then है water. So availability of water is an important factor affecting the organism. As we know life on the earth originated in water. So हमें पता है कि जो वाटर होता है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है organism के अंदर, organism के लाइफ के अंदर। So availability of water is an important factor affecting the organism. So अगर वाटर अवेलेबल होगा तो वहाँ पर ही organism रहेंगे, नहीं तो नहीं रहेंगे, because जो वाटर है वो इंपॉर्टेंट है, जो वहाँ पर मीन्स अफेक्ट करता है, ओके, organism के लाइफ के ऊपर। As we know life on the earth originate from the water. हमें पता है कि जो फर्स्ट organism है वो वाटर के अंदर से ही आया, आप समझ सकते हो कि वाटर कितना इंपॉर्टेंट है। Then its availability is so it's so limitation are required to survive there. So यहाँ पर क्या है, लिमिटेशंस है, इट्स अवेलेबिलिटी मीन्स वो अवेलेबल कितना होगा उस पर लिमिटेशन है। ओके, सो लिमिटेड है, अनलिमिटेड है क्या वाटर? नहीं, लिमिटेड वाटर है। So are required to survive there. So इसलिए हम इसे यहाँ पर उसको सर्वाइव करने के लिए, organism को सर्वाइव करने के लिए जो है वाटर लगता है। Then the productivity and the distribution of the plants are also heavily depend on water. So water means जहाँ पर वाटर ज़्यादा होगा वहाँ पर प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होगी, यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट्स ज़्यादा होंगे। सो यहाँ पर क्या है हमारा जो, जो यहाँ पर सेंटेंस है वो है the productivity and the distribution of plants. Distribution of plants, plants उस जगह पर मीन्स ज़्यादा होंगे या कम होंगे, कौन डिसाइड करता है? तो वाटर डिसाइड करता है। अगर वाटर ज़्यादा है वहाँ पर तो प्लांट्स भी ज़्यादा है डेफिनेटली, अगर वाटर कम है तो प्लांट्स भी कम है। उसके बाद है लाइट। सो लाइट भी हमारा जो थर्ड इम्पॉर्टेंट अबायोटिक फैक्टर है। सो लाइट जो है, plant use light for the photosynthesis. Photosynthesis हमें प्रोसेस जो है पता है, जहाँ से क्या होता है, जो प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट का यूज करके अपना जो है फूड बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, okay, and which is only source of energy for the ecosystem. So ecosystem के अंदर ये क्या है, सोर्स ऑफ एनर्जी है। प्लांट्स को ही नहीं तो organism को भी एनर्जी मिलती है because of light से। So photosynthesis can occurs only in the presence of sunlight. So sunlight नहीं होगा तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। And many species of the small plants, herbs and the shrubs growing on the forest. So या ये क्या पर हो गए, ग्रोइंग ऑन फॉरेस्ट। तो फॉरेस्ट के ऊपर ये ग्रो होते हैं। Floor, so growing means growing on the forest floor means जो नीचे का पार्ट होता है, फ्लोर हम लैंड बोलेंगे उसे, तो उस पर क्या रहते हैं, मेनी हर्ब्स रहते हैं। हर्ब्स एंड श्रब्स किसे बोलेंगे हम, जो स्मॉल ट्रीज होते हैं। सो हमें उसको ट्रीज नहीं बोलते because वो स्मॉल होते हैं, इसलिए हम उसको हर्ब और श्रब्स बोलते हैं। सो वो कहाँ पर रहते हैं, ट्रीज जो है वो ऊपर रहते हैं उसके ऊपर, लेकिन जो श्रब्स है वो नीचे के जो बॉटम के जो एरिया है मीन्स वहाँ पर रहते हैं। एंड Are adapted to the perform photosynthesis optimally under the very low light condition. So ये क्या है, इसने क्या किया, खुद को अडॉप्ट कर लिया, बिकॉज ऊपर क्या है, बहुत सारे जो मीन्स यहाँ पर पेड़ है, सो उससे वो धूप क्या ले रहे हैं, पेड़ ले रहे हैं, सो धूप जो है वो नीचे आ ही नहीं रही, लेकिन जो भी थोड़ी बहुत धूप आ रही उससे वो क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। उस कंडीशन में उनको क्या हो गए, उसकी आदत हो गई है, मीन्स उनको उसने क्या किया, उसको कंडीशन के थ्रू खुद को चेंज कर लिया। सो इस तरह से वो क्या हो गए, अडॉप्ट हो गए, बिकॉज इस कंडीशन में यहाँ पर लाइट कम गिरता है। सो सनलाइट अगर आएगी तो ये, ये जो ट्री है ऊपर वाले वही लेंगे, यहाँ पर हर्ब एंड श्रब जो नीचे वाले प्लांट है उनको मिलेंगे नहीं। सो इनको कैसे मिलेंगी, तो ये जो है वो ऑप्टिमल मीन्स लो टेम्परेचर में भी अपना खाना वो बना सकते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं ऐसे, because they have the constantly overshadow by the tall, tall trees. जो, जो टॉल ट्रीज होगी उसकी शैडो जो है नीचे गिरेंगी, मीन्स वहाँ पर जो है सनलाइट कम होगा, लेकिन सनलाइट कम होगा तो चलेगा बिकॉज इन्होंने खुद को अडॉप्ट कर लिया उस सिचुएशन में, और ये वैसे भी उसको खाना वो प्रिपेयर करेंगे। सो ये है लाइट के बारे में। देन होता है soil. Soil, so the nature and the properties of the soil are depending on the climate. So climate कैसा है, इन्वायरमेंट कैसा है, उसके ऊपर जो है उसका नेचर एंड उसकी प्रॉपर्टीज, सॉइल की प्रॉपर्टीज वो डिपेंड है। Weathering process, so weathering means वहाँ पर क्लाइमेट कैसा है, वेदर कैसा है, रेनफॉल कितना है, वहाँ पर टेम्परेचर कितना है, वो सॉइल पर इफेक्ट करता है। मीन्स वहाँ पर क्वालिटी प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल जो है वो कैसे होगी वहाँ पर जो डिपेंड करता है वो है क्लाइमेट, वेदर है, weather. Okay, so various characteristics of the soil such as composition of grain size, then determine the percolation and the water holding capacity, means water को कितना होल्ड करके रखते हैं, मीन्स पकड़ के रहते हैं सॉइल, ये भी जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स है ऑफ सॉइल की, such as the composition means उसके अंदर कैसे न्यूट्रिएंट है, ये भी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है। उसके बाद ग्रेन साइज, उसकी साइज कैसी है, उसके बाद determine the percolation. So percolation means ज़मीन के अंदर से जो वाटर फ्लो होता है उसे हम बोलते हैं परकोलेशन। सो उसके अंदर से वाटर फ्लो होगा कि नहीं होगा वो कैसे, वो कैरेक्टरिस्टिक्स है सॉइल की। Okay, so this characteristics along with the pH, means यहाँ पर पीएच होता है एसिडिक बेसिक जो बेस उसको जो है वो शो करता है। देन मिनरल्स कंपोजिशन, मिनरल्स कितने हैं, and the topography determine the vegetation and area, means वहाँ पर जो है वेजेशन मीन्स वहाँ पर ट्री कितने आएंगे वो डिपेंड करता है वहाँ, वहाँ से, उसकी पीएच कितनी है, मिनरल्स कितने हैं उस पर। ओके, सो वो क्या करता है, डिपेंड होता है उसके किसके ऊपर डिपेंड होता है, तो यहाँ पर वेजेशन होता है, बिकॉज वेजेशन मीन्स वहाँ पर प्लांट्स ग्रोइंग होंगे कि नहीं होंगे, तो ये उसके कैरेक्टरिस्टिक्स डिपेंड करता है। मीन्स अगर सॉइल की क्वालिटी मीन्स कैरेक्टरिस्टिक्स अगर अच्छी है तो वहाँ पर वेजिटेशन होगा, वेजेशन होगा। Vegetation in turns distal distant types of animals. Okay, distant means different, यहाँ पर आप ध्यान में रखो different types of animals. So vegetation means different types of organism जो है वहाँ पर फॉर्म होते हैं, प्लांट्स जो है फॉर्म होते हैं, बिकॉज वहाँ पर सॉइल अच्छे होते हैं। सो सॉइल क्या करते हैं, वहाँ पर organism फॉर्म होंगे कि नहीं होंगे वो उसको यहाँ पर क्या करते हैं, वो डिसाइड करते हैं। ओके, देन नेक्स्ट है To survive and flourish in any environment means यहाँ पर सर्वाइवल होना है या डेड होना है एनी इन्वायरमेंट के अंदर organism मस्ट अडॉप्ट। organism को क्या करना पड़ता है, अडॉप्ट करना पड़ता है, उस सिचुएशन के साथ खुद को जो है वो ढालना पड़ता है। To change in the environment, so environment के साथ अगर चेंज, एनवायरनमेंट चेंज हो गया तो खुद को भी उस सिचुएशन में क्या करना पड़ता है, घुल मिल जाना पड़ता है organism को। For which there are following possibility. So यहाँ पर फॉलोइंग पॉसिबिलिटीज दी गई है, सो वो हम देखते हैं। सो जो फर्स्ट पॉसिबिलिटी है वो है regulate. So some organism are able to maintain homeostasis. So homeostasis means यहाँ पर ब्लड जो है वहाँ पर उसकी लेवल वो मेंटेन कर सकते हैं by the physiological and the behavioural change. Physiological means उसके फिजिकल बॉडी में और बिहेवियर में अगर चेंज लाते, वो लाते हैं तो वो मेंटेन कर सकते हैं, जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं हीमोस्टेसिस। ओके, उसको वो मेंटेन कर सकते हैं यहाँ पर, इसलिए हम इसको फर्स्ट पॉइंट को नाम दिया है रेगुलेट, मीन्स मेंटेन कर सकते हैं। Which ensure constant body temperature. Constant means body temperature वो चेंज नहीं होने देते। अगर वहाँ पर रेनफॉल ज़्यादा हो गया तो वो खुद की बॉडी के टेम्परेचर जो है उसको कम नहीं होने देंगे, मेंटेन रखेंगे। Constant osmotic concentration. So osmotic concentration means water की लेवल बॉडी के अंदर की कम नहीं होने देंगे, E T C। All birds and the mammals are the capable of such regulation, means thermoregulation and osmoregulation. Thermoregulation means heat को वो रेगुलेट कर सकते हैं, मीन्स मेंटेन रख सकते हैं। उसके बाद ऑस्मो मीन्स वाटर एंड जो साल्ट होते हैं अपने बॉडी के अंदर उसको मेंटेन कर सकते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं वो। सो फर्स्ट पॉइंट यही है रेगुलेट का। ओके, सो ये हो गया रेगुलेट के बारे में। देन उसके बाद होता है कन्फर्म। ओके, सो कन्फर्म में क्या है, देन सेकंड है conform. So most of animals and the plants can not maintain a constant internal environment. So बहुत सारे ऐसे organism है जो कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन नहीं कर सकते। Their body temperature change with the ambient temperature. Okay, so environment का जो टेम्परेचर उसके साथ उसका जो बॉडी का टेम्परेचर वो चेंज होता है, बिकॉज वो खुद को रेगुलेट नहीं कर सकते। मीन्स थर्मो रेगुलेशन उसके अंदर नहीं होता। Thermo means heat and regulation means उसको रेगुलेट करना उसके अंदर नहीं होता। Some species have the involve the ability to regulate within a limited range. So यहाँ पर लिमिटेड रेंज है, उस रेंज के ऊपर जो है वो टेम्परेचर को वहाँ पर वो रेजिस्ट नहीं कर सकते of environmental conditions beyond which they simply conform. So उस लेवल के ऊपर वो जा नहीं सकते, वो सिंपली कन्फर्म हो जाएंगे। ओके, सो ये है कन्फर्म। देन नेक्स्ट जो है वो है माइग्रेट। देन थर्ड है माइग्रेट। फर्स्ट है रेगुलेट, उसके बाद conform, then migrate. So migrate के अंदर क्या होगा, the organism can move away temporarily. So temporarily means वो कुछ समय के लिए वहां से मूव हो जाएंगे from the stressful habitat, means जिस हैबिटेट में जो जहाँ पर स्ट्रेस है, to be a more habitat area. So वो हैबिटेट को चेंज कर देंगे बिकॉज जो फर्स्ट वाला हैबिटेट है वो कैसा है, स्ट्रेसफुल है, मीन्स वहाँ पर जो है स्ट्रेस है। Okay, and return when stressful period is over. और जब स्ट्रेसफुल पीरियड, पीरियड जो है वो ओवर हो जाएगा उसके बाद वो रिटर्न वापस आ जाएंगे उस पहले वाले हैबिटेट पे। सो पहले वाले हैबिटेट पे अगर स्ट्रेसफुल कंडीशन है तो वो दूसरे वाले हैबिटेट पे चले जाएंगे, लेकिन पहले वाले Habitat के अगर स्ट्रेसफुल कंडीशन ओवर हो गई उसके बाद वो वापस आएंगे। ओके, सो यह है माइग्रेट। माइग्रेट मीन्स वो स्थलांतरण करते हैं, मीन्स एक, एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक वो ट्रांसफर होते हैं। Many animals and the particular birds during the winter undertake long distance migration. So यहाँ पर बर्ड्स जो है वो विंटर के अंदर क्या होते हैं, माइग्रेट होते हैं, बहुत ही लॉन्ग वो डिफरेंस कैरी करते हैं। मीन्स एक Habitat यहाँ पर है तो उसके दूसरे Habitat के बीच में जो डिफरेंस है बहुत ही बड़ा होता है। ओके, उसे हम बोलते हैं long difference. To move the hospitable area. Hospitable area means जहाँ पर उसको जो है वो एनवायरनमेंट के साथ वो अच्छे से रह सकता है, ऐसा एरिया। ओके, सो ये हो गया माइग्रेशन। माइग्रेशन मीन्स सिंपली यहाँ पर transfer of the species from one means stressful habitat to the hospital habitat, hospitable. Okay, ये हो गया माइग्रेशन। Then next है सस्पेंड। सो सस्पेंड क्या होता है? In plants seeds serve as means to tide over the period of stress. तो सीड्स क्या करते हैं, means tide over the period of stress, they germinate to form a new plants. They वो क्या करते हैं, जर्मिनेट होते हैं। फेवरेबल मॉइस्चर उसको अगर मिल गया, Temperature कंडीशन, तो वो क्या होगी, जर्मिनेट होगी। सीड जो है वो प्लांट्स फॉर्म करेगी। ओके, सो ये जो है इस तरह से प्लांट्स वो प्लांट्स को फॉर्म करेगी because वो जर्मिनेट होगी। So means to tide over the period of stress. Period of stress को क्या करेगी, वो टाइड करेगी। Okay, and they do so by reducing their the metabolic activity. So metabolic activity को रिड्यूस करके वो वैसा करेगा। And going into the state of dormancy. So dormancy में जाएगा वो, मीन्स वहाँ पर उसको स्टॉप होगी सब development. In animals the organism if unable to migrate may go into the means यहाँ पर एक जो वर्ड यहाँ इंपॉर्टेंट है वो है हिबरनेशन। हिबरनेशन मीन्स वो क्या होते हैं, निष्क्रिय होते हैं, मीन्स कोई भी एक्टिविटी उसके अंदर नहीं होती। ओके, because वो विंटर के अंदर क्या होते हैं, if unable to migrate, so वो माइग्रेट नहीं हो सकते। मीन्स अगर वो एक प्लेस से अनदर प्लेस में नहीं जाएंगे तो फिर वो क्या करेंगे, may go into hiber hibernation. Okay, so hibernation means यहाँ पर निष्क्रिय, मीन्स वहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी, ऐसे स्टेट के स्टेट में वो चले जाएंगे ड्यूरिंग विंटर। सो विंटर के ड्यूरिंग में। ओके, सो उसको बोलेंगे सस्पेंड। उसके बाद है Adaptation. ओके, सो Adaptation क्या है, to cope up. Cope up means mix, mixing. Okay, with extreme variation. अगर एक्सट्रीम वेरिएशन है एनवायरनमेंट के अंदर, उसके साथ अगर मिक्स करना है तो खुद के अंदर चेंजेस लाने होंगे और चेंजेस को बोलेंगे Adaptation. So in their environmental some organism response through the physiological adjustment. Means वो बॉडी के साथ वो कुछ चेंजेस लाते हैं, खुद को एडजस्ट करते हैं उस एनवायरनमेंट के साथ, और उसे हम बोलेंगे Adaptation. Okay, so while other do not behaviourally like the migration. बा-, जो बाकी जो है वो उसके साथ अगर एनवायरनमेंट के साथ वो एडजस्ट नहीं होंगे तो वो क्या करते हैं, माइग्रेट होते हैं। मीन्स वो, वो अपना स्पेस क्या करते हैं, प्लेस जो है वो चेंज करते हैं और उस प्रोसेस को हम बोलेंगे माइग्रेशन, जिसमें organism जो है प्लेस चेंज करता है। These are their Adaptation. So ये हो गया Adaptation के बारे में। Then many desert plants have a thick cuticle. उसके ऊपर क्या होता है, थिक क्यूटिकल होता है ऑन their leaves. Leaf में, डेजर्ट में, जो प्लांट डेजर्ट के अंदर, डेजर्ट मीन्स जहाँ पर वाळू है, वाळवंट हम उस जैसे बोलते हैं। सो वहाँ पर क्या होता है, लीफ के ऊपर क्या होता है, क्यूटिकल होता है, थिक होता है, थिक क्यूटिकल।
Surfaces and have their the stomata in deep pits. तो उसके जो स्टोमाटा है वो डीप पिट्स में होते हैं to minimize the loss of water. So क्यों होते हैं minimize the loss of water? So हमें पता है डेजर्ट में क्या होगा, वाटर जो है कम होगा। हमें पता है डेजर्ट में वाड़वंट में वाटर जो है कम होता है। एंड तब अगर वाटर जो है हमें, हमें पता है कि स्टोमाटा से जो वाटर वेपर होते हैं उस प्रोसेस को हम बोलते हैं इवापोरेशन, और स्टोमेटल जो होते हैं वहाँ पर ट्रांसपीरेशन, सॉरी ट्रांसपीरेशन बोलते हैं, जिसमें जो वाटर लॉस होता है। सो ट्रांसमिशन मीन्स ट्रांसपीरेशन जो है वो कम होना चाहिए, इसलिए उसके क्या होते हैं स्टोमाटा होते हैं वो क्या होते हैं थिक होते हैं। Okay, and through transpiration, okay so transpiration जो वाटर जो है वो बाहर जाता है, इसलिए वो वहाँ से उसको क्यूटिकल जो है उसके वो थिक होते हैं। Then they also have the special photosynthetic pathway. So इसमें स्पेशल फोटोसिंथेटिक पाथवे होता है, वो इंपॉर्टेंट है, वो आपको सीईटी में पूछा जा सकता है। सो वो किसे, वो पाथवे कौन सा है, सी ए एम, उसे हम बोलेंगे क्रासुलियन एसिड मेटाबॉलिज्म। इसमें क्या होता है, that enables their stomata to remain close during day time. So day time के अंदर स्टोमेटा क्या रहेंगे, क्लोज रहेंगे, और वह वो कब मीन्स ओपन हो गए, नाइट टाइम के अंदर। ओके, सो नाइट टाइम के अंदर वो क्या होंगे, ओपन हो गए। सो डे टाइम के अंदर वो क्लोज हो गए, बिकॉज डे टाइम के अंदर क्या होता है, सनलाइट होता है। सनलाइट अगर उस मीन्स पत्ते पर, अगर उस लीफ पर गिरेगा तो वहाँ से वाटर लॉस हो जाएगा, वाटर लॉस हो जाएगा तो जो पेड़ है उसको वाटर कम गिरेगा, बिकॉज जो पेड़ है वो डेजर्ट के अंदर है। ये बात आप समझ लो। इसलिए जो नाइट के अंदर वो क्या करते हैं, अपने स्टोमेटा को ओपन करते हैं। और फोटोसिंथेसिस भी कब होता है, नाइट में होता है, बिकॉज फोटोसिंथेसिस में गैसेज एक्सचेंज होते हैं। सो इसलिए जो यहाँ पर जो स्टोमेटा है वो ओपन होने चाहिए कि नहीं, इसलिए यहाँ पर उस एसिड मेटाबॉलिज्म को हम बोलते हैं क्रासुलियन एसिड मेटाबॉलिज्म। सो यहाँ पर जो है वो हमारा जो थर्टीन चैप्टर है organism and population, उसका जो पार्ट फर्स्ट है वो यहाँ पर एंड होता है। सो पार्ट फर्स्ट यहाँ पर हो गया। उसके बाद इसका सेकंड पार्ट हम बनाएंगे और रिमेनिंग जो पोर्शन है वो उसमें लेंगे। ओके, सो पार्ट, पार्ट जो फर्स्ट है, मीन्स पार्ट फर्स्ट में यहाँ तक ही। So thanks for watching Biostudy with Nikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much. और अगेन जो है हर्ट से आपको थैंक यू बोलना चाहूँगा कि आपने जो Biostudy with Nikhil YouTube channel means हमारा यूट्यूब चैनल है उसको सपोर्ट किया। जो बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उन्होंने कमेंट किए कि सर मैं नोट्स प्रोवाइड करूँगा, मीन्स मैं आपके नोट्स को शेयर करूँगा। सो अगर आपको भी नोट्स चाहिए तो आपके मीन्स यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मेरी लिंक है Instagram की, वहाँ पर आप कांटेक्ट करो, मैं आपको फ्री में नोट्स प्रोवाइड करूँगा वन टू फाइव चैप्टर की कंपेरेटिव नोट्स बेस्ट है टाइपिंग फॉर्म में। सो अगर आपको चले चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। सो यहाँ तक बस आज के लिए ये, यही चैप्टर है हमारा फर्स्ट यहाँ पर पार्ट हो गया थर्टीन चैप्टर का। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay motivate, be happy. Thank you so much.